नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel SCHOOL MATHEMATICS में। दोस्तों, छुट्टियाँ शुरू होने से पहले दो एक्सरसाइज रह गए थे, तो आज मैं उन्हें कंप्लीट करूँगा, उसके बाद थर्ड चैप्टर शुरू करूँगा। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, इसमें सबसे पहले देखते हैं एक्सरसाइज 2.6। वैसे तो आपने कर लिया होगा, लेकिन मैं एक बार इसको यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। तो 2.6 का सबसे पहले देखिए क्वेश्चन नंबर 1, जिसमें हमको इंटू करना है, इसका जो फर्स्ट पार्ट है इसमें इंटू करना है हमें 0.2 को इंटू करना है हमें 6 से। तो बच्चों पहले भी मैं बता चुका हूँ कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, पॉइंट को ध्यान में रखते हुए डायरेक्ट हम इंटू कर देते हैं। तो 2 और 6 का इंटू करते हैं तो 12 आता है। इसके बाद हम देखते हैं राइट साइड से पॉइंट के इधर कितने डिजिट्स हैं। तो देखिए यहाँ पे एक ही डिजिट है, केवल 2 है, तो 1 है, तो यहाँ पे राइट साइड से 1 के यहाँ पे 2 के लेफ्ट में यहाँ पे पॉइंट लगा देते हैं। इसी तरह से दोस्तों देखिए आप क्वेश्चन नंबर 1 का second part A into into four into four point six, तो 8 को 4.6 में आप इंटू कीजिए, तो 4.6 में जब आप 8 से इंटू करेंगे तो कितना होगा, 368। अब देखिए पॉइंट के इधर कितना डिजिट है, केवल एक डिजिट है, तो केवल 8 के बाद क्या कर देंगे, यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे 36.8। ऐसे ही दोस्तों देखिए इसका थर्ड पार्ट देखिए 2.71 में 5 से इंटू कीजिए तो कितना हो जाएगा यहाँ पे 13.55, क्योंकि यहाँ पे देखिए पॉइंट के इधर कितने डिजिट्स हैं, 2, तो यहाँ पे 5 5 2 के बाद हम यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे। इसी तरह से दोस्तों देखिए फोर्थ पार्ट इसमें 20.1 है, इस पर हमने 4 से इंटू किया तो कितना आया 80.4 आया, क्योंकि देखिए पॉइंट के इधर केवल एक ही डिजिट है, 20.1 है, तो केवल यहाँ पे 1 है, तो क्या हो जाएगा एक ही डिजिट के बाद यहाँ पे हम पॉइंट लगा देंगे, 4 के इधर में लेफ्ट में हम पॉइंट लगा देंगे यहाँ पे। इसी तरह से दोस्तों देखिए इसमें इसका seventh part, fifth six seventh, seventh part देखिए आप 2 से हम 0.86 में इंटू करेंगे, तो पहले <clears throat> 86 में हम 2 से इंटू करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, कैरी वन, टू एट जा सिक्सटीन प्लस वन सेवनटीन, यहाँ पे पॉइंट है 0.86, तो 2 के बाद पॉइंट लगाएंगे तो कितना हो जाएगा 1.72, ये 1.72 आ गया। अब दोस्तों आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कहता है कि find the area of rectangle whose length is 5.7 centimetre and breadth is 3 centimetre. तो बच्चों पता है कि रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो लेंथ कितना है यहाँ पे देखिए 5.7 सेंटीमीटर और ब्रेथ कितना है 3 सेंटीमीटर। तो 5.7 में 3 से इंटू करेंगे तो कितना आएगा 171। इसके बाद 7 के बाद क्या कर देंगे, यहाँ पे पॉइंट लगा है 7, मतलब एक ही डिजिट है, तो कितना हो जाएगा 17.1, 17.1 सेंटीमीटर स्क्वायर। एरिया का यूनिट क्या होता है, सेंटीमीटर स्क्वायर।
तो ये हो जाएगा seventeen point one centimetre square. अब दोस्तों आते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड में आते हैं यहाँ पे। थर्ड में किसको इंटू करना है, देखिए फर्स्ट पार्ट 1.3 में 10 से इंटू करना है, तो पहले 13 और 10 का इंटू 130 होगा, जैसे हमें इंटू करना है यहाँ पे 1.3 को इंटू करना है किसमें, 10 से इंटू करना है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे 13 को 10 से इंटू कीजिए तो 0 इंटू थ्री क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा। 0 वन जाए कितना हो जाएगा यहाँ पे, 0 हो जाएगा। 1 इंटू थ्री कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। 1 वन जा 1 हो जाएगा। तो कितना आएगा यहाँ पे, 0 आएगा, यहाँ पे 3 आएगा, यहाँ पे 1। अब देखिए पॉइंट के बाद केवल एक डिजिट है तो 0 के बाद एक पॉइंट लगा देंगे तो कितना आएगा यहाँ पे 13.0, तो ये कितना हो जाएगा 13.0। ऐसे ही दोस्तों आप बाकी पार्ट्स देखिए, 36.8 है यहाँ पे, 36.8 को 10 से इंटू करोगे तो कितना आएगा, पहले 3680 आएगा, उसके बाद पॉइंट के बाद एक डिजिट है तो हम क्या कर देंगे यहाँ पे, यहाँ पे एक डिजिट के बाद यहाँ पॉइंट लगा देंगे। ऐसे ही फोर्थ देख लीजिए, सामने है 168.07 को 10 से इंटू करेंगे तो 16807 आएगा इसमें। उसके बाद क्या है, एक दो डिजिट के बाद हमें जीरो रखना है, यहाँ पे जीरो सेवन जीरो आएगा तो दो डिजिट के बाद तो एक दो के बाद क्या कर देंगे हम यहाँ पे जीरो रख देंगे। तो दोस्तों ये देख लीजिए, इसको इसी तरह से बाकी पार्ट्स भी कर लेंगे हम। जैसे इसका थर्ड पार्ट है one five three point seven into ten, तो क्या हो जाएगा one point three seven point zero हो जाएगा। ऐसे ही 31.1 को 100 से इंटू करोगे तो पहले पॉइंट को अगर हम भूल जाएं तो 31100 आएगा, कितना आएगा 31100। अब पॉइंट के बाद एक ही डिजिट है यहाँ पे, तो यहाँ पे एक डिजिट के बाद यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे तो कितना हो जाएगा 3110। ऐसे ही सेवन्थ पार्ट देखिए दोस्तों, three point six two into hundred, तो पहले पॉइंट अगर भूल जाएं तो 362 को 100 से इंटू करेंगे तो 36200 हो जाएगा। अब दो के बाद दो डिजिट है पॉइंट के राइट में दो डिजिट है तो यहाँ पे दो डिजिट के लेफ्ट में पॉइंट लगा देंगे तो 362 आ जाएगा। ऐसे ही दोस्तों देखिए सिक्स पार्ट हो गया यहाँ पे, 1561 में 100 से इंटू करेंगे तो 156100 आएगा। अब पॉइंट के इधर एक ही डिजिट है तो जीरो के इधर एक ही पॉइंट लगा देंगे तो हो जाएगा 15610। ऐसे ही एट पार्ट देखिए, 43.07 को 100 से इंटू करेंगे तो 430700 होगा। इसके बाद पॉइंट के इधर दो डिजिट है तो दो डिजिट के बाद लगा देंगे तो हो जाएगा 4307। अब यहाँ पे 0.5 point five into ten है तो कितना हो जाएगा 5.0। यहाँ पे 10 से इंटू करेंगे तो 0.8, यहाँ पे इंटू करेंगे कितना हो जाएगा 900 और एक के बाद फिर पॉइंट लगा देंगे 90.0। और दोस्तों 1000 को 3 से इंटू करेंगे 3000 आएगा, पॉइंट के इधर दो डिजिट है तो दो डिजिट के बाद हम पॉइंट लगा देंगे, इधर भी 30 आ जाएगा आंसर।
दोस्तों अब देखते हैं question number four. A two wheeler covers covers a distance of 55.3 kilometer in 1 liter of petrol. How much distance will it cover in 10 liters of petrol? तो देखिए दोस्तों कैसे करेंगे इसको, फोर्स को कैसे करेंगे हम। ये एक लीटर में कितना जाता है, 55.3 किलोमीटर जाता है। तो 10 किलो 10 लीटर में कितना जाएगा, इंटू टेन करेंगे। टेन से इंटू करने के बाद कितना जाएगा, फाइव फाइव थ्री ज़ीरो। अब यहाँ पे एक डिजिट है पॉइंट के इधर, तो एक के बाद यहाँ लगा देंगे यहाँ पे पॉइंट, तो कितना आ जाएगा, 553 किलोमीटर, ये हो जाएगा। अब आते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव में दोस्तों ऐसे ही हो जाएगा। हमें इंटू करना है 2.5 को 3.3 से इंटू करना है, जैसे 2.5 को हमें इंटू करना है पॉइंट थ्री या 0.3, बात वही है। तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो जाएगा, कैरी वन थ्री टू जा सिक्स प्लस वन सेवन, देखिए सेवेंटी फाइव आ गया। अब कितने डिजिट के बाद पॉइंट लगाना है, यहाँ पे फाइव हो गया वन, थ्री हो गया टू, तो वन टू, यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा। यहाँ पे जीरो लगा सकते हैं हम, जीरो पॉइंट सेवन फाइव। तो दोस्तों इसी तरह से आप सब कर सकते हो। यहाँ पे वन से इंटू करेंगे फाइव वन सेवन आएगा, और दो डिजिट के बाद हम पॉइंट लगा देंगे फाइव पॉइंट वन सेवन। ऐसे ही जीरो पॉइंट टू को थ्री वन सिक्स पॉइंट एट में करेंगे, तो पहले टू से करेंगे हम, कितना है यहाँ पे three one six point eight में इंटू करेंगे हम टू से, इसे इंटू करना है पॉइंट टू से, टू एट जा सिक्सटीन, सिक्स आएगा, कैरी आएगा वन, टू सिक्स जा twelve plus one thirteen, carry one, two one जा two plus one three, two three जा सिक्स, सिक्स थ्री थ्री सिक्स आ गया। अब कितने के बाद लगाएंगे वन टू, यहाँ हो जाएगा sixty three point three six, sixty three point three six आ गया यहाँ पे। ऐसे ही दोस्तों इंटू करेंगे वन पॉइंट थ्री को थ्री पॉइंट वन में, one point three three point one में करेंगे फोर पॉइंट ज़ीरो थ्री। ऐसे ही ज़ीरो पॉइंट फाइव को ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव में करेंगे, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, तीन डिजिट के बाद लगाएंगे वन टू थ्री, थ्री के बाद तो कितना हो जाएगा zero point zero two five हो जाएगा। ऐसे ही दोस्तों सिक्स करेंगे कितना आएगा one point six eight zero. Seventh करेंगे दोस्तों, ऐसे ही करना है आपको, देख लीजिएगा आप अच्छे से। यहाँ पहले आप पॉइंट को भूल कर इंटू कर लो, फिर देख लो पॉइंट के राइट में कितने डिजिट्स हैं, फिर उसी तरह से जो हमारा आंसर आया है उसमें हर एक डिजिट के काउंट करके उसके लेफ्ट में आप चलो और उतने डिजिट के बाद आप पॉइंट लगा दो। तो दोस्तों ये था एक्सरसाइज 2.6। अब जल्दी से हम 2.7 देखेंगे।
तो 2.7 में है, देखिए क्वेश्चन नंबर वन में ये है find 0.4 divided by two 0.4 divided by two क्या करेंगे फ़र्स्ट पार्ट इसका? तो 0.4 को लिख सकते हैं हम 4 बाई टेन फोर बाई क्या लिखेंगे? टेन तो 0.4 डिवाइडेड बाई टू इसको लिख सकते हैं यहाँ पे four by ten divided by two को लिख सकते हैं टू बाई वन। अब पता है जो डिवाइड का साइन होता है दोस्तों, ये इनटू में चेंज होता है, प्रोडक्ट में चेंज होता है तो कितना हो जाता है ये four by ten, four by ten. अब ये इंटू में जाता है, अब ये टू बाई वन बन जाएगा वन बाई टू। टू से फोर को कट करोगे तो आएगा टू, तो ये कितना बच गया two by ten. Two by ten को हम क्या लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट टू। तो देखिए इसमें ऐसे ही फ़र्स्ट पार्ट है, ऐसे ही देखिए सेकंड पार्ट देखिए इसका। सेकंड पार्ट क्या है zero point three five divided by five. तो ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव को लिख सकते हैं हम थर्टी फाइव बाई हंड्रेड और फाइव को लिख सकते हैं फाइव बाई वन। अब थर्टी फाइव बाई हंड्रेड अब डिवाइड इंटू में बदलेगा और फाइव बाई वन हो जाएगा वन बाई फाइव। तो अब फाइव से हम थर्टी फाइव को डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा सेवन आएगा, ये हो जाएगा सेवन बाई हंड्रेड आ जाएगा और ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन। ऐसे देखिए थर्ड पार्ट इसका two point four eight divided by four, तो टू पॉइंट फोर एट को लिख सकते हैं हम two forty eight by hundred लिख सकते हैं, डिवाइड फोर बाई वन हो जाएगा, फोर को लिख सकते हैं फोर बाई वन। अब ये हो जाएगा two forty eight by hundred और डिवाइड हो जाएगा इंटू में तो फोर बाई वन हो जाएगा वन बाई फोर। अब ये फोर से हम टू फोर्टी एट को कट करेंगे तो कितना आएगा यहाँ पे सिक्सटी टू। इसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पे सिक्सटी टू बाई हंड्रेड, इसको लिख सकते हैं हम लोग ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू। अब देखिए दोस्तों फोर्थ पार्ट इसका sixty sixty five point four divided by six, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे सिक्सटी फाइव पॉइंट फोर को लिख सकते हैं six hundred fifty four by ten divided by six, six को लिख सकते हैं सिक्स बाई वन, यहाँ पे डिवाइड इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा six fifty four by ten into six. अब क्या करेंगे सिक्स से six six hundred fifty four को डिवाइड करेंगे सिक्स से, सिक्स से डिवाइड करेंगे सिक्स हंड्रेड फिफ्टी फोर, तो पहले वन जा वन ले जाएंगे, सिक्स में सिक्स गया कुछ नहीं, फाइव आएगा कम है तो ज़ीरो ले जाएंगे, यहाँ पे ज़ीरो माइनस हो जाएगा फाइव बचेगा, फिर फोर लिखेंगे, फिर सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, तो कितना आया one hundred nine, one hundred nine by ten आया, ये आ गया टेन पॉइंट नाइन। अब देखिए यहाँ पे fifth part six hundred fifty one point two को डिवाइड करेंगे फोर से तो कितना आ जाएगा six five one two by कितना हो जाएगा टेन हो जाएगा, ये divided by four by one है, ये six five one two by ten into one by four, four से डिवाइड करेंगे सिक्स फाइव वन टू को तो आएगा वन सिक्स टू एट आएगा।
इसके बाद टेन से डिवाइड करेंगे तो one sixty two point eight. दोस्तों डिवाइड करने में क्या होता है, इसे टेन से करेंगे तो एक डिजिट के बाद पॉइंट लगेगा, हंड्रेड से करेंगे दो डिजिट के बाद पॉइंट लगेगा, थाउजेंड से करेंगे तो थ्री डिजिट के बाद। ऐसे देख लेना, आपको पिछले वीडियो में सब क्लियर किया था मैंने। ऐसे चलिए सिक्स वाला देखिए, यहाँ पे आप सिक्स वाला पार्ट देखिए, फोर्टीन पॉइंट फोर नाइन को डिवाइड कीजिए सिक्स सेवन से, तो फोर्टीन पॉइंट फोर नाइन को लिख सकते हैं हम लोग one four four nine by hundred लिख सकते हैं, ये डिवाइडेड सेवन को लिख सकते हैं seven by one, one four four nine by hundred और डिवाइड इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा वन बाई सेवन, सेवन से डिवाइड करोगे वन फोर फोर नाइन को हो जाएगा टू हंड्रेड सेवन, इसको हंड्रेड से डिवाइड करो तो कितना हो जाएगा टू पॉइंट जीरो सेवन। ऐसे ही दोस्तों three point nine six divided by four है तो three nine six by hundred लिख सकते हैं और divided by four by one, ये हो जाएगा three nine six by hundred into one by four, इसको सॉल्व करोगे आप तो आएगा जीरो पॉइंट नाइन नाइन। अब देखते हैं दोस्तों इसका आठवां पार्ट क्या है, इसमें क्या कर रहा है zero point eight zero divided by five, तो जीरो पॉइंट एट जीरो को लिख सकते हैं एट जीरो बाई हंड्रेड, इसको five by one, eighty by hundred into one by five हो जाएगा। अब फाइव से आप एटीन, एटी को डिवाइड करोगे कितना आएगा सिक्सटीन, क्योंकि सिक्सटीन फाइव जा कितना होता है एटी होता है, ये हो जाएगा सिक्सटीन बाई हंड्रेड, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट वन सिक्स। सेकेंड का आप देखिए, सेकेंड का फर्स्ट पार्ट क्या है इसमें four point eight divided by ten, तो फोर पॉइंट एट को लिख सकते हैं हम लोग फोर्टी एट बाई टेन और टेन को लिख सकते हैं टेन बाई वन, ये हो जाएगा forty eight by ten into one by ten, forty eight by hundred, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर एट। अब ये हो जाएगा fifty two point five divided by ten, ये हो जाएगा five hundred twenty five by ten divided by ten by one, ये five twenty five by ten into one by ten. अब टेन टेन का इंटू हंड्रेड हो जाएगा, हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा फाइव पॉइंट टू फाइव। दोस्तों इसका थर्ड पार्ट देखिए जल्दी से, zero point seven divided by ten, zero point seven को लिख सकते हैं सेवन बाई टेन, टेन को लिख सकते हैं टेन बाई वन, ये हो जाएगा seven by ten into one by ten, seven by hundred, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो सेवन, क्योंकि वन हंड्रेड में दो जीरो है तो दो डिजिट के बाद लगेगा तो से एक तो सेवन हो गया। अब इसके लेफ्ट में कोई डिजिट नहीं तो जीरो एक बढ़ा के फिर हम पॉइंट लगाते हैं यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो सेवन। चलिए फोर्थ वाला पार्ट देखिए क्या है इसमें, thirty three point one divided by ten. अब थर्टी थ्री पॉइंट वन को लिख सकते हैं three three one by ten divided by ten by one, ये हो जाएगा three three one by ten और डिवाइड इंटू में कन्वर्ट होगा, ये वन बाई टेन हो जाएगा तो three three one by hundred हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री पॉइंट थ्री वन।
अब दोस्तों चलिए फिफ्थ वाला पार्ट देखिए, two seventy two point two three divided by ten, ये हो जाएगा two seven two two three by hundred हो जाएगा यहाँ पे, और टेन का टेन बाई वन, फिर डिवाइड इन टू में कन्वर्ट होगा दोस्तों, ये हो जाएगा वन थाउजेंड, तो तीन डिजिट के बाद पॉइंट लगेगा तो हो जाएगा twenty seven point two two three. चलिए दोस्तों जल्दी से आते हैं इसके सिक्स पार्ट पे, zero point five six divided by कितना है टेन यहाँ पे, तो जीरो पॉइंट फाइव सिक्स को लिख सकते हैं हम लोग fifty six by hundred divided by कितना है टेन बाई वन, ये हो जाएगा fifty six by hundred into one by ten by one को लिख सकते हैं वन बाई टेन, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा fifty six by one thousand, ये हो जाएगा zero point zero five six, क्योंकि फाइव सिक्स दो ही डिजिट है, हमें तीन डिजिट के बाद चाहिए वन टू, तो एक जीरो यहाँ पे बढ़ा के यहाँ क्या कर देंगे पॉइंट लगा देंगे। दोस्तों इसके सेवन्थ पार्ट में देखते हैं three point nine seven divided by ten, three point nine seven को लिख सकते हैं three ninety seven by hundred divided by ten को लिख सकते हैं टेन बाई वन, तो three ninety seven by hundred into one by ten, ten by one का इंटू कन्वर्ट होगा डिवाइड तो क्या हो जाएगा one by ten, three ninety seven by one thousand, ये हो जाएगा zero point three nine seven. अब देखिए दोस्तों इसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड का first part two point seven divided by hundred, two point seven को लिख सकते हैं हम लोग ट्वेंटी सेवन बाई टेन और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा हंड्रेड बाई वन हो जाएगा यहाँ पे, twenty seven by ten divided by hundred by one, ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन बाई टेन और डिवाइड का इंटू हो जाएगा वन बाई हंड्रेड, तो ये हो जाएगा twenty seven by one thousand, ये सॉल्व करके हो जाएगा zero point zero two seven. ऐसी सेकेंड पार्ट है zero point three divided by hundred, three by ten divided by hundred by one, ये हो जाएगा three by ten into divide का इंटू में हो जाएगा वन बाई हंड्रेड, तो थ्री बाई वन थाउजेंड, ये हो जाएगा zero point zero zero three. ऐसे थर्ड पार्ट पे आइए zero point seven eight divided by hundred, ये हो जाएगा seventy eight by hundred divided by hundred by one, ये हो जाएगा seventy eight by hundred divide का इंटू हो जाएगा one by hundred, seventy eight by ten thousand. तो इसमें देखिए फोर डिजिट्स हैं, सॉरी फोर जीरोज़ हैं, तो फोर जीरोज़ हैं तो यहाँ पे फोर डिजिट्स के बाद पॉइंट लगेगा वन टू थ्री फोर। ऐसे ही फोर्थ पार्ट में आइए four three two point six divided by hundred, तो four three two six by कितना हो जाएगा यहाँ पे टेन हो जाएगा, divided by hundred by one हो जाएगा, तो four three two six by ten divide का हो जाएगा into one by hundred, four three two six by one thousand, ये हो जाएगा फोर पॉइंट थ्री टू सिक्स।
ऐसे दोस्तों इसका फिफ्थ पार्ट देखते हैं क्या है इसमें 23.6 उसको लिख सकते हैं हम लोग two thirty six by ten divided by hundred hundred को लिख सकते हैं हंड्रेड बाई वन, ये इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा तो one by hundred, two thirty six by one thousand तो हो जाएगा zero point two three six. अब फोर्थ देखिए दोस्तों seven point nine divided by one thousand, seven point nine को लिख सकते हैं seventy nine by ten, one thousand by one, इसको लिख सकते हैं seventy nine by ten into one by one thousand, ये हो जाएगा seventy nine by ten thousand. तो पॉइंट लगाएंगे यहाँ पे one two three four digit के बाद लगाएंगे तो zero point zero zero seven nine. अब देखिए दोस्तों यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स पॉइंट थ्री है डिवाइडेड बाई वन थाउजेंड, ये हो जाएगा two sixty three by ten divided by one thousand by one, ये हो जाएगा two sixty three by ten into one by one thousand, two sixty three by ten thousand. तो क्या हो जाएगा टू सिक्सटी थ्री के यहाँ पे फोर डिजिट के बाद हम पॉइंट लगाएंगे तो तीन ही डिजिट है तो एक जीरो लगा के फिर पॉइंट लगाएंगे तो हो जाएगा zero point zero two six three. अब आइए थर्ड वाला देखते हैं, thirty eight point five three divided by one thousand, thirty eight point five three को लिख सकते हैं three eight five three by hundred, divide को लिख सकते हैं इंटू और थाउजेंड को लिख सकते हैं वन बाई वन थाउजेंड। तो ये हो जाएगा नीचे देखिए कितने जीरोज़ हैं, one two three four five, तो फाइव डिजिट के बाद पॉइंट लगेगा वन टू थ्री फोर, एक डिजिट जीरो है, जीरो के बाद लगा देंगे यहाँ, ये हो जाएगा। फोर्थ है इसमें one twenty eight point nine divided by one thousand, तो कितना हो जाएगा one two eight nine by ten divided by one thousand यहाँ पे है, one two eight nine by ten into one by one thousand हो जाएगा, तो one two eight nine by ten thousand है, इसमें हो जाएगा फोर डिजिट के बाद पॉइंट लगेगा zero point one two eight nine. अब देखते हैं दोस्तों इसका फिफ्थ पार्ट देखते हैं, यहाँ पे zero point five divided by one thousand है, तो फाइव को पॉइंट फाइव को लिख सकते हैं हम फाइव बाई टेन लिख सकते हैं divided by one thousand, one thousand by one, तो five by ten into one by one thousand, ये फाइव बाई टेन थाउजेंड हो जाएगा, ये हो जाएगा zero point zero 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 five. चलिए ऐसे ही देखते हैं फिफ्थ का first part seven divided by three point five, तो सेवन को लिख सकते हैं seven by one divided by three point five को लिख सकते हैं थर्टी फाइव बाई टेन। अब डिवाइड जब इंटू में कन्वर्ट होगा दोस्तों तो क्या हो जाएगा, डिवाइड इंटू में हो जाएगा तो थर्टी फाइव बाई टेन किस में हो जाएगा, टेन बाई थर्टी फाइव। अब सेवन से डिवाइड करो थर्टी फाइव को, सेवन से थर्टी फाइव को आप डिवाइड करोगे तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव माइनस करोगे तो ये पूरा क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो कितना बचा यहाँ पे दोस्तों, फाइव बचा, ऊपर कितना बचा टेन, टेन बाई फाइव बचा। अब फाइव से टेन को डिवाइड करोगे तो कितना आएगा यहाँ पे, टू आएगा, तो आंसर हो जाएगा टू।
थर्टी सिक्स को डिवाइड करो ज़ीरो पॉइंट टू से तो thirty six divided by zero point two, zero point two को लिख सकते हैं टू बाई टेन, ये हो जाएगा डिवाइड फिर इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा तो thirty six by one into ten by two. अब क्या हो जाएगा यहाँ पे थर्टी सिक्स और थर्टी थर्टी सिक्स को टू से कैंसिल करेंगे तो एटीन आएगा, एटीन को टेन से इंटू करेंगे तो वन एटी। ऐसे ही है three point two five divided by zero point five, three point two five हो जाएगा three twenty five by hundred और ये हो जाएगा divided by five by ten, फिर ये उलट जाएगा three twenty five by hundred into ten by five. तो देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा यहाँ पे three twenty five into ten by one hundred into five, ten से पहले हमने हंड्रेड को कट किया तो टेन आया, फाइव से थ्री ट्वेंटी फाइव को किया तो सिक्सटी फाइव आया, सिक्सटी फाइव बाई टेन कितना आ गया यहाँ पे सिक्स पॉइंट फाइव। अब नेक्स्ट देखिए फोर्थ पार्ट इसका thirty point nine four divided by zero point seven, thirty point nine four को लिख सकते हैं three zero nine four by hundred divided by zero point seven. तो ज़ीरो पॉइंट सेवन को लिख सकते हैं सेवन बाई टेन। अब यहाँ डिवाइड इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा तो हो जाएगा टेन बाई सेवन। अब सेवन से थ्री ज़ीरो नाइन फोर को हम डिवाइड करेंगे तो आएगा फोर फोर टू। ये आप अपने से करना फोर फोर टू और यहाँ पे टेन से हंड्रेड को कट करेंगे कितना आएगा यहाँ पे ten, four four two by ten तो कितना आ जाएगा फोर्टी फोर पॉइंट टू आ जाएगा ये आंसर। ऐसे ही देखिए fifth part zero point five divided by zero point two five, zero point five हो जाएगा five by ten divided by zero point two five को लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड, तो फाइव बाई टेन। अब ये डिवाइड इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा into hundred by twenty five, तो five by ten into hundred by twenty five ये पूरा कैंसिल होके आएगा ten by five, ten by five कितना हो जाएगा यहाँ पे टू। अब देखते हैं दोस्तों पार्ट नंबर इसका सिक्स पार्ट देखते हैं, seven point seven five divided by zero point two five, ये हो जाएगा seven seven five by hundred divided by twenty five by hundred, ये seven seven five by hundred divide का इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा into hundred by twenty five. अब हंड्रेड से हंड्रेड को इंटू करो तो seven seven five by twenty five, twenty five से डिवाइड करो, पहले फाइव से डिवाइड करो तो one fifty five by five, ये कितना हो जाएगा थर्टी वन। और इसका सेवन पार्ट देखिए seventy six point five divided by zero point one five, seventy six point five को लिख सकते हैं seven six five by ten divide fifteen by hundred लिख सकते हैं इसको। अब ये डिवाइड इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा तो seven sixty five by ten into hundred by fifteen, ये सॉल्व करोगे आप फिफ्टीन से सेवन सिक्स फाइव सबको कट करोगे तो कुल मिला के आ जाएगा फिर फाइव हंड्रेड टेन।
चलिए इसका आठवां पार्ट देखते हैं, eighth part, thirty seven point eight divided by one point four. तो थर्टी सेवन पॉइंट एट को लिख सकते हैं three seventy eight by ten divided by one point four को लिख सकते हैं फोर्टीन बाई टेन। तो three seventy eight by ten divide का इंटू हो जाएगा टेन बाई फोर्टीन, ये हो जाएगा three seventy eight by fourteen आएगा। टेन से टेन कट गया, फोर्टीन से कट करोगे तो कितना आएगा ट्वेंटी सेवन। अब इसका नाइन्थ पार्ट देखते हैं, two point seven three divided by one point three. तो टू पॉइंट सेवन थ्री को लिख सकते हैं two seventy three by hundred divided by one point three, one point three को लिख सकते हैं थर्टीन बाई टेन। अब डिवाइड फिर इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा तो two seventy three by hundred into ten by three, ten से हंड्रेड को डिवाइड करो टेन आएगा यहाँ पे। अब ये हो जाएगा two seventy three by thirteen हो जाएगा, इसको आप पूरा सॉल्व करोगे ट्वेंटी वन बाई टेन, ये हो जाएगा टू पॉइंट वन। और दोस्तों आज लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का, a vehicle covers a distance of 43.2 kilometer in 2.5 litre of petrol, how much distance will it cover in 1 litre of petrol. तो दोस्तों पता है वन लीटर के लिए हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, और वन चीज़ का दिया हो या वन लीटर का दिया हो, ज़्यादा का निकालना है तो इंटू करते हैं। तो 43.2 में हम डिवाइड करेंगे किससे, 2.4 से। 43.2 को लिख सकते हैं 432 को 432 बाई टेन, टू पॉइंट फोर को लिख सकते हैं 24 बाई टेन। फिर ये डिवाइड इंटू में कन्वर्ट हो जाएगा 432 by ten into ten by twenty four, ten से टेन कैंसिल हो गया, four thirty two by twenty four, इसको सॉल्व करेंगे one hundred eight by six, ये हो जाएगा एटीन, कितना जाएगा एटीन किलोमीटर। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक, और वैसे तो आपने इसको कर लिया होगा लेकिन ये बचा हुआ था इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई दो एक्सरसाइज पे, और जल्दी ही मैं एक दो दिन के अंदर थर्ड चैप्टर भी शुरू कर दूंगा, तो थोड़ा सा आप उसको रिवाइज करना। धन्यवाद।